Hello friends, Rail Life edu में आपका स्वागत है। आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे। और आज डिस्कशन करेंगे रेलवे बोनस के बारे में। तो बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे सर बोनस कितना मिलता है, तो आज बता दूँगा कैसे कैलकुलेट होता है और किस तरीके से बोनस मिलता है। तो देर ना करते हुए वीडियो को जल्दी शुरू करते हैं। तो जो बोनस होता है वो एक फाइनेंशियल ईयर के लिए दिया जाता है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च के बीच में इसके लिए दिया जाता है। तो अब इस बार का 2021 का जो मिलेगा वो एक अप्रैल 2020 से लेके इकतीस मार्च 2021 तक का मिलेगा, अगर जो मिलेगा इस बार, अगर सरकार ने चाहा तो दिवाली से पहले। तो ये ऐसे मिलता है। और जो बोनस मिलता है वो पी एल बी बोनस मिलता है, यानी प्रोडक्टिव लिंक बोनस। तो रेल जैसे जैसे प्रोडक्टिव होते जाता है, यानी उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ती जाती है, तो उस हिसाब से कर्मचारी को बोनस देता है। यानी रेल फ़ायदे में, लाभ में रहती है तो उसका फ़ायदा वो अपने कर्मचारी को देती है। इससे कर्मचारी का मोटिवेट, मोटिवेशन बढ़ हाई रहता है, तो इस वजह से भी कर्मचारी को बोनस दिया जाता है। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि कर्मचारी को दिया जाने वाला उपहार है एक तरीके से ये। तो आप लोग अगर काम करेंगे तो आपको गिफ्ट है ये बोनस। तो त्योहारों से पहले दिया जाता है, अनाउंस किया जाता है गवर्नमेंट द्वारा। और सैलरी से अलग होता है ये, सैलरी से अलग मिलता है, यानी सैलरी जैसे सैलरी की डेट अलग होती है, लास्ट सैलरी लास्ट टाइम पे आती है, तो ये ऐसा नहीं होता है, ये सैलरी से पहले ही आपके अकाउंट में आ जाता है। तो सैलरी से पहले ही आपके अकाउंट में ही आ जाता है। तो सैलरी इकतीस को आने वाली होती है, ये त्यौहार से पहले आ जाता है, जब त्यौहार होता है तो उस टाइम पे ही आपके अकाउंट में <coughs> क्रेडिट हो जाता है। तो इसकी जो <coughs> तो रेल में जो सी एंड डी हैं, सी एंड डी कर्मचारी यानी डी क्लास और सी क्लास वाले, जो ग्रुप डी और ग्रुप सी, और जो नॉन गैजेटेड हैं, आर पी एफ को नहीं मिलता है, आर पी एफ को छोड़ के, और सी एंड डी कर्मचारियों को बोनस दिया जाता है। तो बोनस का सीलिंग फिक्स है कि इतना बोनस मिलेगा। तो रेल आपको सेवेंटी एट डेज़ का बोनस देती है, तो इसको कैलकुलेट करेंगे हम अभी कितना होता है ये। तो इससे पहले एक बार इसके इतिहास को जान लेते हैं, क्योंकि यार जिन्होंने हमें ये बोनस दिलाया उनको भी थोड़ा बहुत पता होना चाहिए कि कहाँ कब से ये स्टार्ट हुआ। तो 1974 में रेल की बहुत सारी मांगों के लिए संघर्ष चल रहा था, और उनमें से एक मांग थी आपकी रेलवे बोनस। तो और भी मांगे थी। तो इंडिया रेल मेंस फेडरेशन जो था, इंडिया रेल मेंस फेडरेशन के जो अध्यक्ष थे, जिसको लीड कर रहे थे जॉर्ज फर्नांडीस, एक नेता थे। तो 1974 में उन्होंने बहुत <coughs> बड़ा आंदोलन चलाया था रेल में। तो और, और भी बहुत सारी मांगें थी। तो 1979 में जाके मांगें स्वीकार करी गई, जिसमें बोनस को भी स्वीकृति मिली कि eight point three three percent bonus आपको दिया जाएगा मिनिमम। तो तब से चला आ रहा है।
तो अब रेलवे में सेवेंटी एट डेज़ का वो मिलता है बोनस तो समय समय पे चेंज होते रहता है। इससे पहले थोड़ा कम था, अभी सेवेंटी एट डेज़ हो गया है। तो इस हिसाब से कितना ही बैठता है, हम इसको कैलकुलेट करेंगे। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बता दिया था कि सात हज़ार रुपये पर मंथ का इसमें सीलिंग फिक्स था। तो पर मंथ के हिसाब से हम पहले पूरे ईयर का निकाल देते हैं। तो पूरे ईयर का हो जाएगा चौरासी हज़ार हो गया पूरे ईयर का। तो चौरासी हज़ार हो गया तो आप इसको <clears throat> अगर आपको एक दिन का निकालना है तो आप एटी फोर थाउज़ेंड को तीन सौ पैंसठ से डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा आपके दो सौ तीस पॉइंट समथिंग वन थ्री या जितना भी आता है उसमें पॉइंट वन थ्री के आसपास आ जाएगा। तो <clears throat> इसको फिर आपको अगर सेवेंटी एट डेज़ का निकालना है तो आप इसको सेवेंटी एट से इंटू कर देंगे तो ये आपका सत्रह हज़ार नौ सौ पचास के आसपास आता है। पॉइंट भी मतलब पॉइंट आगे पॉइंट आ जाएगा। तो ये आपके अकाउंट में सत्रह नौ सौ इक्यावन रुपये क्रेडिट हो जाते हैं। सत्रह नौ सौ इक्यावन रुपये आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिए जाते हैं। तो ये मैंने बता दिया कि त्यौहार से पहले ही आ जाता है। तो सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये इस बार का बोनस मिला था। तो अब जो नए लड़के जो ज्वाइनिंग करते हैं उनको कितना मिलेगा? तो जैसे कि आपने मैंने अगस्त में ज्वाइनिंग किया था, अगस्त बाईस से। तो अगस्त बाईस से मेरा इकतीस मार्च तक का जितना दिन मेरा बैठता है, उतने दिन के हिसाब से मेरे अकाउंट में कैलकुलेट कर दिया गया था। तो मेरा इस बार का जो बोनस था दस हज़ार सम के आसपास आया था, दस हज़ार कुछ रुपए आए थे तो मेरा इतना रुपये आया था। तो और भी, और बहुत सारे बच्चे अगर जैसे आप नवंबर में करते हैं तो नवंबर से मार्च तक का कैलकुलेट होगा। जैसे नवंबर में आप लोग करते हैं ज्वाइनिंग तो नवंबर से मार्च तक के जितना भी आपके डेज़ होते हैं, उतना आपको कैलकुलेट करके आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाता है। तो जब भी आप ज्वाइनिंग करेंगे तब से आप अगले फाइनेंशियल ईयर तक कैलकुलेट कर लेंगे। जैसे आप अगर आप मान लीजिए कि मार्च एक तारीख में अगर आप करते हैं, मार्च एक से करते हैं तो इकतीस मार्च के बीच में आपको जितने दिन होते हैं उतने दिन के हिसाब से आप लोगों को मिल जाएगा। तो उस हिसाब से आपका क्रेडिट हो जाएगा इसमें तो कम ही मिलते, मिलेगा हिसाब से आपको। तो अब आपको मैंने बता दिया फार्मूला क्या है और नई ज्वाइनिंग वालों को भी मिलता है, ऐसी बात नहीं है कि नई ज्वाइनिंग करने वाले लौंडों को नहीं मिलता है, कम मिलता है मिलता है, जैसे मुझे कम मिला था लेकिन मिला था। तो बोनस बहुत अच्छी चीज़ है, त्यौहार से पहले बोनस मिल जाता है, मज़े आ जाते हैं, थोड़ा त्यौहार भी अच्छे से सेलिब्रेट हो जाता है। बाकी हाँ बच्चे पूछ रहे थे कि सर कितना मिला कितना मिला, तो इतना रुपये मुझे मिला और इस फार्मूले के हिसाब से कैलकुलेट होता है बोनस। और बोनस ज़रूरी नहीं है कि मिला दिया ही जाए, ये गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है। तो जो हमारे जो यूनियंस होते हैं वो हमेशा इस चीज़ के लिए लड़ते रहते हैं कि देना चाहिए का देना चाहिए। तो लॉकडाउन में इसी बात को लेकर थोड़ा सा हम लोग को कन्फ्यूज़न था कि मिलेगा या नहीं मिलेगा, लेकिन फाइनली गवर्नमेंट ने हमें दिया। क्योंकि जो फेडरेशन है वो भी बहुत इस पर विरोध कर रहे थे कि नहीं मिलेगा तो ये होगा वो होगा, तो उन्होंने बहुत ज़ोर लगाया तब जाकर ये मिल गया था।
तो इस बार देखते हैं क्या होता है। I hope इस बार भी मिल जाए बोनस। तो अगर आप लोग को बोनस चाहिए तो रेलवे में ज्वाइन करिए और करेक्ट करिए एग्ज़ाम। तो ये एक तरीके से आपके लिए मोटिवेशन का काम भी करेगा रेलवे बोनस। तो जिन बंदों को बोनस चाहिए आ जाए रेलवे में, को ज़बरदस्त रखिए। और कोई टॉपिक पर आप लोग को कन्फ्यूज़न है तो नीचे कमेंट करिए और मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो पे। धन्यवाद।